वीडियो में एनालिसिस करेंगे pcbl share के बारे में। आज के दिन एक ज़बरदस्त हम लोग को मोमेंटम देखने मिल रहा है। स्टॉक में करेंट प्राइस चल रहा है तीन सौ तैंतीस रुपये बीस पैसे के पास। तो इस लेवल से हम लोग को क्या रणनीति होना चाहिए, ऊपर की तरफ स्टॉक क्या टारगेट दिखा सकता है या फिर फॉल देखने मिलेगा, आइए बात करते हैं। नीचे की तरफ स्टॉक में सपोर्ट है तीन सौ रुपये का लेवल, जहां से स्टॉक ने आज के दिन एक ज़बरदस्त हम लोग को ब्रेकआउट दिखाया। और ऊपर की तरफ नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है तीन सौ पचास रुपये के पास। तो किसी ने बाई करके रखा है पीसीबीएल शॉर्ट टर्म के हिसाब से या फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से, अगर शॉर्ट टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट किया उनका स्टॉप लॉस होना चाहिए मस्ट भी तीन सौ रुपये के पास, क्योंकि तीन सौ रुपये का लेवल एक साइकोलॉजिकल लेवल भी और राउंड लेवल भी, और बहुत टाइम से स्टॉक देखेंगे तो तीन सौ रुपये के नीचे सस्टेन कर रहा था, लेकिन फाइनली आज के दिन स्टॉक में हम लोग को ब्रेकआउट देखने मिल चुका है। तो यहाँ से जब तक स्टॉक तीन सौ रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है, पहला टारगेट निकल के आएगा तीन सौ पचास रुपये तक का, दूसरा टारगेट होगा जो कि चार सौ रुपये तक का, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक हम लोग को फाइव हंड्रेड से लेकर सिक्स हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा तक का भी टारगेट ऊपर की तरफ दिखा सकता है। तो स्टॉप लॉस लगाना ना भूले। अगर शॉर्ट टर्म के हिसाब से स्टॉक में इन्वेस्ट किया तीन सौ रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक को होल्ड करके रखें तो स्टॉक का स्टॉप लॉस होना चाहिए दो सौ पचहत्तर रुपये के पास, क्योंकि दो सौ पचहत्तर रुपये के पास में स्टॉक में नीचे की तरफ एक स्विंग बना हुआ, अगर बाई चांस स्टॉक ये वाला स्विंग ब्रेकआउट करते हुए दिखता है तो नीचे की तरफ हम लोग को दो सौ रुपये तक का भी गिरावट देखने मिल सकता है, जो कि जिस हिसाब से स्टॉक पैटर्न बना रहा है ऐसा लगता नहीं कि नीचे की तरफ स्टॉक फॉल दिखा सकता है, लेकिन स्टिल आप सबको स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।